दोस्तों, मैं Dust of Snow के बारे में आपको पढ़ाता हूँ, जो Robert Frost के द्वारा लिखा गया है। इस कविता में कवि एक धतूरे के वृक्ष के नीचे खड़ा होता है और उसके साथ क्या घटना घटित होता है, आइए हम पढ़ते हैं। The way of a crow shook down on me the dust of snow. Dust of snow का मतलब यहाँ पर बर्फ के कण है। From a hemlock tree. Hemlock tree का मतलब है धतूरे का वृक्ष। कवि एक धतूरे के वृक्ष के नीचे खड़ा रहता है और उसी ड्यूरेशन में एक कौवा जो वृक्ष पे बैठा होता है और वृक्ष को हिलाता है। वृक्ष के हिलाने पर बर्फ के कुछ कण कवि के ऊपर गिरता है। नेक्स्ट देखते हैं हैज़ गिवन my heart. इससे कवि के हृदय में परिवर्तन हो जाता है। ए चेंज ऑफ मूड, उसके दिमाग दिमाग में भी परिवर्तन होता है, उसके मन में भी परिवर्तन होता है। And same some part of a day I had rued. और कवि ये कहता है कि जो दिन का बचा हुआ समय है, शेष समय है, वो भी मैं दुख में रहता हूँ, यानी वो दुख में काटता है। ओवरऑल अगर देखते हैं तो कवि एक धतूरे के वृक्ष के नीचे खड़ा रहता है और वृक्ष पर बैठा हुआ कौवा उस वृक्ष को हिलाता है, जिसके कारण बर्फ के कुछ कण कवि के ऊपर गिरते हैं। उससे उसके हृदय में परिवर्तन होता है, उसके मन में परिवर्तन होता है और उस दिन, जिस दिन ये घटना घटित होती है, उस दिन का जो बचा हुआ शेष दिन का समय होता है, कवि उस पूरे समय में दुखी महसूस करता है। Okay, thank you very much.